नमस्कार प्रियास ओनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे वस्तुनिष्ट परसनों पर संदी का टोपिक हमारा कल पूरा हुआ पिथले वीडियो में उसके बाद हमा आज चर्चा करें संदी से संबंदित परसनों को हल कैसे किया जाता है उन संबंदित परसन परिक्ष्या में कैसे पूछे जाते हैं जैकर यह परसन डालने का इनका वीडियो डालने का मोटीव एक ही है कि आपके मन में कहीं भी कोई हतासा नहीं क्योंकि कई बार क्या होता है संदी हम पांचवी कक्षा से पढ़ते हुए आ रहे हैं और कई बार हम लोग उदारन लेखते हैं तो कई स्टुडेंट्स के मन में यह भावना आ करते हैं कि यह तो सरल सरल उदारन है ऐसे से परसंद थोड़ी आता है कोई कलिश्ट उदारन होना चाहिए तो उस भावनास को हटाने के लिए आज हम यह वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में पिछली परिक्षाओं में चाहिए वह फैस्ट ग्रेड है रिट लेवल है थर्ड ग्रेड है और सेकंड ग्रेड एक्जाम है ऐसा ही एक्जाम है जिनमें हिंदी के संदी से समंदित परसन पूशे जाते हैं उन परसनों पर चर्चा करेंगे और साथ-साथ ये भी चर्चा करेंगे कि उन परसनों को हमें हल कैसे करना चाहिए कई बार हम जल्दबाजी करते हैं गलतियां कर देते हैं तो देखो पहला परसन अपने पास आता है व्रिषत चायां का संदी विच्छेद क्या होगा ये परसन पूछा था आर्टेट 2011 की परिक्षा में सेकंड लेवल में परसन आया था व्रिक्षत चायां अब मैंने आपको संदी के नियम में बता रखा है कि 6 वरन से ठीक पहले अगर 6 वरन लिखा हुआ है तो वहाँ नियम कौन सा काम करेगा एक नियम हमने लिखा था स्वर के बाद यदी 6 वरन लिखा हुआ है पलस से पहले कोई स्वर है पलस के बाद 6 वरन लिखा हुआ है तो वहाँ पलस के निसान के स्थान पर 6 वरन का आगमन हो जाता है ये नियम वन लाइन नियम था और ये आपको मैंने बताया था कि व्यंज सब्ध छाटकर निकालें तो पहला सब्ध आया, पहला सब्ध अगर हम देखें तो विषर्ग के बाद 6 वरन आता है तो विषर्ग सेमे बदलता है, अब सेमे बदल रहा है, सेह यहां पर लिखा हुआ नहीं है, इसलिए यह उप्शन बिल्कुल गलत हो गया, इसी प्रकार वि व्रिक्ष जोड चायां तो व्रिक्ष शब्द लिखा हुआ है व्रिक्ष में अंत में क्या है ए पलस के बाद क्या है छा ठीक है एस वर है छे वरन आ गया तो पलस के स्थान पर चाह लगाएंगे और सब्द बन जाएगा व्रिक्ष चायां तो अपना उत्तर क्या होगा व्रि महा जोड़ उदे से बना सब्द है ये भी लजक के बने गएगा आरट एट दो हजार ग्यारा की परिक्षय में पूच Coming महा जोड़ उदे तो यहां पर देखो पलस से पहले क्या है पलस के बाद क्या है वोग क्या बनेगा और U جڑता है, तो क्या बनता है उ बनता है, तो महा का क्या हो जाएगा महो, U का लोफ हुआ और डैसेस बचा तो पहला option आया अपने पास महोदे महोदे शब्द ही, इसका सुद्द सब्द माना जाएगा, महोदे महोदे, महोदे गलत माना जाता है, अब इसी उ आ रहा है इसलिए संदी कौन सी आदेश हो जाएगी गुण संदी आदेश हो जाएगी अगले प्रसंद पर चलें तो अगला प्रसंद है अपना सद भावना सब्द का संदी विच्छेद होगा सद भावना सब्द में संदी विच्छेद है तो यहां पर सद भावना सै बहाना भी बनेगा क्या सिग्षी उस्तान सोर्फ की बनेगा सद भावनाविती है बह वरान के बाद तीसरा चोथा ह этих ये उब्हानत तैका ताइसमार का कई सब्द हो स सद भावना अभ दो सांसर समारा नाए उतिकले उत्तिव। इसरे न्यम न उद तत तद मृत मृत इन तीन सब्दों के उपर तो विद्वान एकमत नहीं है कुछ विद्वान तैवाले विकल्प को सही मानते हैं कुछ विद्वान दैवाले विकल्प को सही मानते हैं लेकिन ये सब्द जो बनते हैं वो संस्कृत के सब्द बनते हैं जो तत्सम स्रेणी में आते हैं और संस्कृत के तत्सम सब्द बनेंगे तो संस्कृत का उपसर्ग ही सुद्ध माना जाता है लेकिन हिंदी वाले विद्वान केते हैं नहीं साब उद नहीं उद मानना चाहिए अभी तक दोनों की एक राय नहीं हुई है तो अपने पास उद्ध ओप्सन आए तो उद्ध सही कर देंगे उद्ध आए तो उद्ध सही कर देंगे लेकिन समश्या कहां होगी जब दोनों ओप्सन आ जाएं तो कौन सा सही करें तो इन तीन सब्दों में तो दैवाला ओप्सन सुद्ध माना जाएगा दोनों में से एक का चैन करना हो तो अकेले का चैन करेंगे तो कोई सा भी कर सकते हैं इसमें से लेकिन दोनों विकलब के रूप में आ जाएं तो वहाँ पर इन तीन सब्दों में दै वाले को पर्थम वरियता दी जाएगी सेस सब्दों में तै वाले को वरियता दी जाती है जैसे सत सब्द सुद्ध माना जाता है संस्कृत में सद नहीं माना जाता ठीक है ये सद एक अव्य सब्द या संस्क्रित के अन्य उपसरगों में सामिल किया जाता है तो यहाँ सद जोड भावना वाला सद नहीं होगा उत्तर नंबर 4 इसमें सही माना गया था चलें आगे, अगला प्रस्था सब्द में संधी है तो व्यवस्था सब्द ये भी 88-2012 में प्रस्था पूछा गया था second level में, व्यवस्था सब्द में कौन सी संधी है आपको पूर्तनियम बताया हुआ है कि किसी भी सब्द में ये, वे, और रह वरन से ठीक पहले पहले आधावे लिखा हुआ है, इसलिए संधी कौनशी होगी, यन स्वर संधी यहां पर मानी जाएगी और यही परसं सही हो जाएगा, अब इसी परसंद से एक परसंद और बना सकते हैं आपन, कि व्यवस्था सब्द का संधी विझेद क्या होगा, तो वी जोड अवस्था इसका क्या हो जाएगा संदी विच्छेद हो जाएगा संदी विच्छेद से परसंद पूछ लेता तो वी जोड अवस्था हो गया संदी यन हो गई एक परसंद और बन सकता है कि व्यवस्था सब्द में उपसर्ग कितने है वी अवस्था सब्द में उपसर्ग कितने है तो उपसर्ग जब अपने को निकालना होता है तब वहाँ पर तब तक उस सब्द के टुकड़े करना चाहिए जब तक कि मूल सब्द बाहर नहीं निकल जाए तो वी एक निकल गया अवस्था अलग हो गया ये तो संदी का काम यहाँ पर तो कंप्लीट हो गया लेकिन अवस्था सब्द जो देखते हैं अपन ये भी अव जोड़ अस्था मूल सब्द यहाँ पर स्था है ठीक है अव उपसर्ग वी उपसर्ग तो कुल उपसर्गों की संक्या कितनी हो गई दो हो गई ठीक है कई बार परसन पूछ लेते हैं कि व्यवस्था सब्द में मूल सब्द और उपसर्ग को अलग-अलग कीजिए तो वहाँ वी अव और मूल सब्द क्या हो जाएगा अस्था हो जाएगा तो एक ही परसन से चार परसन तीन परसन बन सकते हैं अपन कई बार DTS देखते हैं टेस्ट सिरीज देखते हैं और उसमें अपन क्या करते हैं अपना परसन सही है बसा और कुछ नहीं करना है इसमें उस पर कोई विचार ही नहीं करते हैं कि सब्ध चाए अंगरेजी भासा हो कोई भी बासा हो सब्ध अथा होते हैं सब्दों का कोई निश्चित्ता नहीं होती असन्ख्या सब्द है तो वहां पर सब्ध कोई भी आ सकता है इसलिए जितने ज़ादा अपन उस पर person बना सके उतने बनाने चाहिए कई बार अपन test series चलाते test series में उत्तर देख लिया सही है तो सही है और जब गलत होता है तो हम दूसरे option की तरफ नहीं जाते केवल जो सही option होता उसी को tick कर लेते हैं जो हम 10% आपको वीडियो के बाद में देते हैं उन 10% से आप 40% बना सकते हो एक एक option से एक एक परसन बनाओ ठीक है साब व्यवस्ता में ये पूस्ता तो ये हो जाता ये पूस्ता तो ये हो जाता ये हो पूस्ता तो ये हो जाता तो दस से ही आपके कितने परसन बन गए 40 और इस रूप में जब आप पर्संद बनाने लग जाओंगे तो कोई एकजामेसी सेश नहीं रहेगी जो जिसमें आपके बनाए हुए पर्संदे नहीं आते हैं अगले प्रसन पर चच्चा करें, तो अगला प्रसन है, पूरोधा सब्द में संदी है, पूरोधा सब्द में संदी है, अब यहां पर देखो कई वीडियो हम देखते हैं, कि पांच मिनट में संदी सीखें, पांच मिनट में संदी सीखें और वो कहते हैं, ए, ओ, और आ जाए किसी सब्द में तो आँख बंद करके गुन संदी कर दो, यहां कर दो आँख बंद करके गुन संदी गलत हो जाओगी, ओ आ रहा है, लेकिन पूर जोड धा, पूर जोड धा से ये सब्द नहीं बना, ये सब्द तो विसर्ग से बना है, पूर है जोड धा, विसर्ग उ में और पूरोधा का अर्थ होता है अग्रणी पूरोधा कहते हैं किसको अग्रणी पूरे है पूरे का मतलब आगे की ओर धारन करने वाला जो आगे की ओर का की विवस्ता धारन करता है उसे ही क्या कहा जाता है पूरोधा कहा जाता है ठीक आगे वाला प्रसंद देखें आगे प् सेकिंड 2017 जो अभी परीक्षा लाश्ट हुई थी उसमें पूछा गया था अब यहाँ पर थोड़ी सी आपको समस्या हो सकती है सिधा प्रसंद देखे हैं कि गुरु जी आपने बताया था यह वरण से ठीक पहले आधा वेंजन आ जाए तो यन संदी करनी है तो यन संदी करेंगे तो तैको पूरा करेंगे सती बनेगा ये काई हो गया और सेस क्या बच गया आगरह शब्द बच गया सती जोड आगरह यन संदी का नियम तो काम कर रहा है लेकिन फिर चार ओप्षन देखो एक ओप्षन पर रुखना नहीं आपको वेंजन विसर्ग यन और दिर्ग दिर्ग का देखे तो आ दिर्ग स्वर भी आ रहा है तो इसको यहां से भी हम तोड सकते हैं सत्य जोड आगरह अब इन दोनों में अगर अपन संदी का नियम देखते है तो नियम के अनुसार तो दोनों के अकोर्डिंग ही सत्यागरह सब्द बन रहा है लेकिन सुद कौन सा होगा अब सत्यागरह का अर्थ होता है सत्य के लिए आगरह है अब सत्य के लिए आगरे है तो नीचे वाला सही होगा सत्य के लिए आगरे सही थोड़ी होता है जैसे गांधी जी ने सत्य आगरे किया तो गांधी जी ने सत्य के लिए आगरे किया था या किसी सत्य के लिए आगरे किया था सत्य के लिए आग्रे किया था तो सत्य जोड आग्रे है A और A मिल रहा है संदी कौनशी होगी दिर्ग होगी जल्दबाजी में आप यह से ठीक पहले आदा देख करके यन संदी करते हो वो गलत माना जाता है अगला प्रसन देखें अगले प्रसन पर चच्चा है तिरसकार सब्द यह तो पिछली परिक्षाओं में बहुत ज़्यादा हिट प्रसन हुआ था रिट लेवल 2017 में भी पूछा गया 2018 की वरिष्ट अध्यापक परिक्षा में भी पूछा गया H.T.E.T. 2017 में भी पूछा गया और संधी विच्चेद इसका क्या होगा तीरे है जोड कार आगे चले तो आगे प्रसन आता है अपना इन में से संधी की द्रिष्टी से कौन सा विकल्प गलत है यह प्रसन वरिष्ट अध्यापक परिक्षा संस्क्रिश शिक्षा डिपार्टमेंट से जो हुई थी दोजार ठारा में उसमें पूछा गया था तो गलत बताना अपने को सत्ट चित और आनन्द तै के बाद चैवरन आ रहा है तो तै चै में बदल गया तै के बाद स्वर आ रहा है तो तै दै में बदल गया इसका मतलब सचिदानन्द बिलकुल सुद्ध सब्द है देवी जोड अरपन, दिव्यरपन यन संदी है ये भी बिलकुल सुद्ध हो जाएगा वाक जोड मैं है, वांग मैं है और भू जोड उधर्व, भूधर्व भी बिलकुल सही है अब जल्दबाजी में हम इस वांग मैं को वांग मैं पढ़ जाते हैं लेकिन यहाँ पर इसने गय और लिख दिया पलस से पहले पर्थम वरण और पलस के बाद पांचवा वरण आता है तो संधी करते हैं तो पर्थम वरण अपने ही वरग के पांचवे वरण में बदलता है यहां इसने पांचवे वरण में तो बदल दिया वांग और बाद में मैं ही लिखना होता है इसने गय और लिख दिया जिसके कारण ये असुद्ध हो गया और असुद्ध ही अपने को सब्द सही है वरिष्ट द्यापक संस्क्रिट सिख्षा 2018 में यह परसंद पूछा गया कवी जोड इंद्र ई और ई मिलकर के बड़ी इबन गया सही है ठीक राम जोड इस रमेश नहीं होता रमा जोड इस रमेश होता है रमा जोड इस रमा कहते हैं लक्षमी को इस का मतलब हो गया स्वामी लक्षमी का स्वामी रमेश कहलाता है विष्णू का प्रियायवाची हो जाएगा यह उत जोड स्वसित उत जोड स्वसित तो तै के बाद अगर तालव्य से आता है तो तै वरन तो अपना किस में बदलता है चै में और तालव्य से जो वरन है वो किस में बदल जाता है, 6 वरण में बदल जाता है, तो तैको चै में बदले, उ का उ, तैका चै, सैका चै, और वे का वे, और शित, उच्छ वशित, उच्छ वशित सब्द बनता है, ये भी सुद्द है, दिक जोड नाग, दिग नाग, यहां पर ये नुकता नहीं लगाया, इन्होंने, यह था नहीं होगा क्योंकि पांच्वे वरन में यह तो तीसरा वरन है डे के आगे नुकता लगता है तब कैका पांच्वा वरन बनता है तो यहां पर इसने यह नुकता नहीं लगाया इसके कारण असुद्ध हो गया ठीक है अब आप कोगे गुरुजी यह भी सही है और यह पर च्छेवी स्वर्शे हीन होगा उच्छवास सब्द सुद्द छै ऐसे लिखकर लिखा जाता यहां अगर हलंत लगाता तब यह सही होता हलंत नहीं लगाया इस कारण गलत हो गया तो उत्तर क्या हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा देखो परिक्षाओं में यहां पर आज समस्या एक और है रीट का सलेबस थोड़ा लेंदी सलेबस है और परसनों की संख्या कम है तो वहां पर सारे सलेबस को कवर करने के लिए एक ही परसन में दो चीजे तीन चीजे पूछने का प्रचलन हो गया अब यहां पर आपको सुद्द सुद्द भी पूछ लिया कि यह स कुछ वशित सब्द कैसे लिखा जाता है आपको पता है हलता है तब ही सही कर पाओगे दिदनाग होता है या दिंगनाग होता है तो यह सुद्द सुद्द वाला भी यहीं पूछ लिया दोनों उतर इसी में पूछ लिया तो एक प्रसन में दो two-to-in-one वाला शिस्टम यहा प्रसंद थोड़ी आते यह रिटलेवल फर्ष्टे दोजार ग्यारा में प्रसंद पूछा था सभी को पता है स्वरसंदी होती है विद्या जोड आले और आव का अगले पर चले अगला कुछ विद्यारती आप संदी करना ही बता रहे हो संदी विछेद करना नहीं कई बार परसन ऐसे आ जाता है कि साब संदी करो तो हमें समस्या होती है तो एक चीज बताओं में आपको कि देखो शीखना जो अता है वो संदी करना ही शिखाया जाता है कि बार गरवाले यह नहीं कहते हैं कि पडोशियों से लड़ाई करके आजाओ उनसे अपना प्राया भी था किसी भी सब्द में ये और वे वरण से ठीक पहले अगर ए या आ लिखा हुआ है तो वह सब्द प्राय है कौन सी संदी का अयादी संदी का माना जाता है जैसे वे से ठीक पहले ए वे से ठीक पहले आ ये से ठीक पहले आ ये से ठीक पहले आ बस ये चार कंडिसन आपको ध्यान रखनी है अगर वैसे ठीक पहले ए लिखा हुआ है तो इस ए और वै को तो छोड़ दो और इन दोनों की जगह अपने को लगाना है क्या? ओ इन दोनों को हटा देंगे ओ लगा देंगे आ और वै को छोड़ दो और क्या कर दो? आउ कर दो मतलब वैसे पहले ए है तो ओ करेंगे वैसे पहले आ है तो अउ करेंगे ये से पहले ए है तो ए करेंगे और ये से पहले आ है तो अई आदेश कर देंगे अब इस नियम के अकोर्डिंग इस सब्द को देखें तो वैसे ठीक पहले ए आ रहा है ना पवन के साथ पै ए वै ने ये है ठीक है वैसे ठीक पहले ए है अयादी संदी है वैसे ठीक पहले ए होगा तो आधेश क्या होगा O ए और वै की जगे क्या बना देंगे हम O पै के साथ O जुड़ा अब वै हलंत है यहांपर यहां पर मैंने पूरा लिख रखा है पूरे वे में से आधा वे माइनस करेंगे तो सेश क्या बचेगा ए तो ए और ने ठीक है पो पेके ओ की मातरा लग गई क्या बन गया पो और पलस के बाद वे को छोड़ दो अन बाद में लिख दो अन यह नियम बन गया पो जोड अन अब यह विकल्प देख लो कौन से विकल्प में तीन नंबर विकल्प में है तो पो जोड अन पावन की संदी विछेद हो जाएगी ध्यान रखना यह से ठीक पहले ए ए की मातरा लगाएंगे वैसे ठीक पहले A, O की मात्रा लगाएंगे तो वैसे ठीक पहले A है O की मात्रा लगा दी A और V को छोड़ दिया A से इस बचा A नय बाद में लिख देंगे और इसके O की मात्रा लगाकर पलस से पहले लिख देंगे आगे वाले प्रसन पर चले उच्चारण सब्द का संदी विखेद है रिट लेवल फर्ष्ट दो हजार ग्यारा में ये प्रसन पूछा गया तो उच्च जोड चारण नहीं हो सकता उच्च जोड चारण सयोग हो जाएगा ऐसे करेंगे तो यहां मैंने बताया कि उद अगर ओप्सन हो तब दोनों में से उद का चैन करेंगे अब अकेला उद ही उद ही दे रखा है तो वहाँ पर किसी दूसरे की तरफ नहीं जा करके उद का चैन हमें करेंगे ये तीनों गलत है और ये उद वाला सही हो जाता है कई बार हम देखते हैं कि कुछ विद्वान हमें ये भी बताते हैं कि उद्धी सही होता है उद नहीं होता है हिंदी में उद को शिकार कर लिया लेकिन वो किस कंडिशन तक होता है जब तक उद ओप्सन में नहीं होता तब तक तो उद्ध को सही कर सकते हैं लेकिन उद्ध अगर ओप्शन में आ गया तो पहली वरियता उद्ध को दी जाती है तो यहां पर उद्ध जोड चारण सब्द सही होगा अगला प्रसंद देखे किस सब्द में गुण संदी है गुण संदी कहां का मान सकते हैं जिस सब्द में ए का प्रियोग हो, जिस सब्द में ओ का प्रियोग हो, जिस सब्द में अर का प्रियोग हो, वहां पर आयकर गुन संदी मानी जाती है, तो सिंधूर मी कोई आ रहा है इन में से, नहीं आ रहा, भारतेंदू आ रहा है क्या, ए, नारीश्वर नहीं आ रहा, लोक भारत का चंद्रमा भारतेंदू हरिस्चंद्र को कहा जाता है सिंधू जोड उर्मी इसी प्रकार सब्दा जाए नारी जोड इश्वर तो नारी जोड इश्वर लोक जोड एश्वर ये ठीक है अगर इन सब्दों के संदी विच्षेद कर ले तो सारों के संदी विच्षेद भी हमने कर ली पूछा गुण संदी कौन से में तो यहां उ-उ मिल रहा है तो दिर्ग स्वर होगी ठीक यहां ए ए मिल रहा है गुण हो जाएगी यहां ए के साथ ए मिल रहा है फिर से दिर्ग हो गई और यहां पर ए के साथ आई का मेल हो रहा है तो वर्दी आदेश हो जाती है ठीक, चले अगले प्रस्ण की और, अगला प्रस्ण है किस विकल्प में गलत संदी विछेद है, ये हाल ही में जो परिक्षा हुई, प्राध्यापक परिक्षा, व्याक्याता परिक्षा हुई 2020 में, उसके लिए है जिके के फश्ट पेपर में, चार स्रेणियां थी जिके की, जिके की एसरेणी में पूछा था किस विकल्प में गलत संदी विछेद है, तो सर्वेक्षन सब्द तो सर्व जोड एक्षन पूर्ण रूप से सुद्ध है, पुत्र जोड एशना, अब पुत्र जोड एशना से पुत्र एशना बनता है, लेकिन एशना सब्द यहां सुद पूरूप से सुद्ध है आसा जोड अतीत आसा तीत भी पूरूप से सुद्ध है यहां पर असुद्धता ये एशना वाली आ गई इसलिए उत्तर दो नंबर सही माना गया सर्वेक्षन गुण संदी उपरयोक्त यन संदी आशा तीत दिर्ग संदी हो जाएगी अगला प्रसन अपना है इन में से किस विकल्प में संदी सही है ये प्रसन पूछा था प्राध्यापक 2020 जिक्के के दूसरे पार्ट में ठीक है तो सही संदी अपने को देखनी है तो यहां पर देखो दिक की जोड मंडल दिक की जोड मंडल दिगमंडल सब्द नहीं होता क्योंकि पलस से पहले पर्थम वरण और पलस के बाद पाँचवा वरण आता है तो पर्थम वरण पाँचवे वरण में बदलता है इसलिए सब्द बनेगा दिगमंडल सब्द क्या बनेगा दिंग मंडल बनेगा दिंग मंडल नहीं बनेगा एक जोड एक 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 वर्धी संदी है यहां पर प्रशन अपना बिल्कुल सही है ठीक है इस्त्री जोड उचित इस्त्रियोचित नहीं होता इस्त्री जोड उचित हो जाएगा इस्त्रियूचित यण संदी आदेश होगी और सब्द बनेगा इस्त्रियूचित अगला है पित्री जोड इच्छा यह सही है पित्री जोड इच्छा पित्री इच्छा पित्री जोड इच्छा बनना चाहिए था यहां पर पित्री के रिकी मात्रा यह लगा दिये और सहींगी कर रहा है इसलिए गलत्माना जाएगा ये भी असुद हो गया ये भी असुद हो गया उत्तर क्या होगा सही एक जोड एक बराबर एक एक अगला प्रसन देखें तो अगले प्रसन में आता है इन में से किस विकल्प में सही सन्दी है 2020 प्राध्यापक प्रीक्षाथ जिके C गुरूप में पुछा गया था उत्तर जोड अयन, उत्तरायन ठीक है तथा जोड एव तथेव नहीं बनता तथा जोड एव जो बनेगा वो बनेगा तथेव और वर्दी संदि आदेश होगी ठीक, सत्य जोड मती, सद्यमती नहीं होकर के होगी सन्मती ठीक, सत्य जोड मती, सन्मती आदिश होगी लेकिन एक चीज और ध्यान रखना आप सत्य जोड मती कभी भी तैदे के बाद में मैवरन आता है ठीक, तो तैदे के बाद में मैवरन आते ही सम्मती अगला नियम था ये सत जोड मती का क्या हो जाएगा सनमती, सत जोड गती, सद गती इन में से किस विकल्प में सही संधी की गई है उत्तर जोड अयन, उत्रायन अब यहाँ पर ये दो ओप्सन आ जाते हैं आपके पास किसाब अब कौन सा करें ये तो दो सही हो गए लेकिन एक चीज ध्यान में रखना कि रह वरण जब सब्द में आ जाता है तो नेका क्या होता है अने हो जाता है देखो, आप लोग ये देखते हो कि फस्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, री, टेसंधी तो एक ही है सब में अंतर पर्सन की प्रकरती का होता है नियम सब में एक होता है पर्सन की प्रकरती आपको उल्चाने वाली लगती है उत्तर जोड अयन, उत्रायन सही है आप टिक करके गोला काला कर देते हो तथेव का पता है आपको कि दो मातरं आएंगी सद्मती का पता है अंगाएगा चोथे विकलब के इतरफ गए नहीं एक नमबर को सatori करके आगे जबकि उतरायन ऐसे नहीं होकर क्या बनेगा उतरायन जैसे राम जोड अयन रामायन बनता है वैसे उत्तर जोड यान, उत्रायान, सुद्ध होगा, यहाँ पर उत्तर विकल्प क्या माना जाएगा? 4 नंबर सही माना जाएगा तो 2 के उत्तर आगे ना, फिर घर आगर कहते हैं किसाब मैं 2 तो छाँट लेता हूं फिर उन 2 में से सही नहीं कर पाता हूं तो सही कैसे कर पाओगे जब आप अच्छे तरीके से इन्हें छाँट ही नहीं पाते हो तो उत्तर क्या होगा अपना सत्त जोड़ गती सत्त गती अगला प्रसंद देखें अगले प्रसंद में आता है वागीस सब्द का संदी विच्छेद होगा तो वागीस का संदी विच्छेद वाग जोड इस पहला नियम आ जाएगा विंजन संदी का और वागीस सब्द होगा ये प्रसंद वरिष्ट ध्यापक 2016 परिक्षा में पूछा गया था वाग जोडीस नहीं होगा वाग जोडीस नहीं होगा वाग का मतलब हो गया वाणी इसका मतलब स्वामी या इस्वर वाणी का जो इश्वर होता है उसे ही क्या कह दिया जाता है वागीश कह दिया जाता है ब्रैस्पती के लिए सब्द प्रयुक्त होता है अगला प्रसंद देखें अगला प्रसंद है लोकेशना सब्द में कौन सी संदी है वरिष्ट ध्यापक परिक्षा हाली में जो हुई 2018 उसमें पूछा गया था तो लोकेशना लोकेशना दो चाहिएगा व्रधि-संदि-आदेश हो जाएगा लोक जोडेशना लोक जोडेशना सब्द इसका विच्छेद हो जाएगा ठीक है । अगले प्रसंद की और चले तो अगला प्रसन है अपना इन में से किस विकल्प में सही संधी नहीं हुई है अब देखो कई बार प्रसन पढ़ते हैं अपन तो बस किस विकल्प में सही संधी और इस नहीं को खा जाते हैं पढ़ते नहीं है और पहला सब्द आपको सही दिखाए देगा कवी जोड इस्वर इन में से किस विकल्प में सही संदी नहीं को नहीं पड़ा, सीधा यहां आगे, कवी जोड इस्वर, पहला ओप्सन सही दिया, अगले ने इसी को टिक लगा दिया, गोला काला कर दिया, यह जल्दबाजी की निशानी है, परसन पूरा पड़ो, पूरा परसन है, इन में से किस विकल्प में सही संदी नहीं हुई है, नहीं हुई है बतानी है, कवी जोड इस्वर तो पूर्ण रूप से सही है, दिर्ग संदी है, समुद्र जोड ऊर्मी, यहां भी संदी, पूर्ण रूप से सही है, गुन सवर संदी है, मनू जोड अंतर, मनवंतर भी सही है, यन सवर संदी हो ज जाएगा पित्रे नुमती शब्द हो जाएगा इसलिए चार नंबर ओप्सन यहां पर सही माना जाएगा अगला प्रसंद देखें निम्न में से किस विकल्प में सही संदी नहीं हुई है यहां पर भी नहीं सब्द वरतमान में जो परिक्षय हो रही है उनमें नहीं जोड दि संदी है सही है वर्षा जोड रितू वर्षर तू गुर्ण संदी है यहीं योगी जोड इस योगेश नहीं होता योगेश सभ्ध poisonous रिक्षा में यह पूछा गया था कि सब्ड में संधी सही नहीं है तो सत्त जोड धर्म सधर्म सथ जोड नारी सननारी गलत ओ गया क्योंकि तैक하다 यह बाद पांचवा वरण है तो तह्ते या पर्थम वरण के साथ पांचवा वरण आता है तो पर्थम्वरण भी अपने ही वर्ग के पांचवी वरण में बदल जाता है यह पर इसने तीसरे में बदल दिया इस लिए ये सुद्ध नहीं है आगे वाले option ओड़ देख ले महा जोड़ दे महोदे वर्चा जोड़ रितू वर्शर तू तो सन्नारी वाला option सही हो जाएगा सुद्ध सब्द इसका होगा सत्जोड नारी बराबर सन्नारी ठीक है अगला question देखें अगला question अपने पास आता है इन में से किस सब्द में संधी सही नहीं है किस सब्द में संधी सही नहीं है बताना है संधी है नहीं यह भी ऐसा ही परिक्ष्या 2016 में प्रशन पूछा गया था अधी जोड आदेश अध्यादेश यन स्वर संधी हो गई बिलकुल सही है अभी जोड आगत अभ्यागत यह भी सही है यन संधी है यहाँ पर अधी जोड अधीन अधी जोड अधीन अध्यादीन नहीं होता अधी से ए की मातरा लगी बाद में क्या है अधीन यह तो बता है आपको संदी करते समय यह ध्यान रखना है अधी जोड अधीन एके बाद एसमानस्वर आ रहा है तो अध्ध जोड ए बराबर एधीन ठीक है एके बाद एसमानस्वर यंसंदी है तो ये आधेस होगा एका ए ध्याधा हो जाएगा ये और एधीन अब यहां इनको जोड़ कर लिखे तो ए का ए धै आधा ये आधा आगे क्या है ये इसलिए ये क्या हो जाएगा पूरा हो जाएगा और से इस क्या बचा धीन सब्द क्या बन गया अध्या दीन बना अध्या दीन नहीं बना अध्यादिन नहीं बना इसलिए यही गलत है ठीक है अभी जोड अर्थी अभ्यर्थी होता है यह तीन नंबर का प्रसन यहाँ पर ओप्सन नंबर तीन सही हो जाएगा अगला प्रसन देखे किस सब्द में संदी गलत है यह भी उपनिरिक्षक परिक्षा 2016 में पूछा गया था अतेह जोड एव विल्कुल सही है मम जोड इतर ममेतर अक्ष जोड उहीनी अक्षो उहीनी नव जोड उढ़ा नव उढ़ा नहीं होता नव उढ़ा होता है नव उढ़ा नहीं होता नव उढ़ा सुद्ध होगा इसलिए यहां पर असुद्ध विकल्प चार नंबर हो जाएगा अगले प्रसन की ओर चले अगला प्रसन है कि सब्द का संदी विछेद सही नहीं है तो महाजोड आमाते महा जोड आमाते क्या बन गया महा माते भया करांत भया जोड आकरांत हो जाएगा यहां पर ठीक है सनेह आविष्ट सनेह जोड आविष्ट यह भी सही है कंटक आकीरण कंटक कहते हैं सेना को ठीक है तो कंटक आकीरण कंटक जोड आकीरण ये भी सही है लेकिन फिर गलत कौन सा हुआ यहां पर गलत यह है क्योंकि आमात्य नहीं होता क्या होता है एमात्य कहा जाता है मंत्री को ठीक हैं, महा आमातिय का मतलब होता है महा मंत्री महा जोड आहमातिय होगा आमातिय नहीं होगा इसलिए ये सब्ढ भी स़गा कई बार पूछ लेते हैं संदी में ऐसे परसन कि संदी भी हो जाए और सुद्द सुद्ध का इयान भी प्राप्त हो जाए अगला प्रसंद देखे, किस सब्द में संदी सही है, तो इस्त्री जोड उचित, इस्त्री उचित गलत है, नदी जोड अरपन, नद्यारपन भी गलत है, क्योंकि क्या होगा, नद्यारपन होगा, अरपन है तो यह पूरा बनेगा, नद्यारपन, ठीक है, अगला देखे, एक जोड एक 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 गलत है सुद्ध क्या होगा एक जोड एक बराबर एक एक ठीक है इसी प्रकार पित्रे जोड अनूमती पित्रे नूमती ये पूर्ण रूप से सुद्ध है इसलिए सही संदी पित्रे नूमती में मानी जाएगी अगला प्रसन देखे सदानंद का संदी विच्छेद होगा यह प्रस्ण पूछा था 33 स्रेणी अध्यापक 2013 88-2011 88-2012 परिक्षा होने के बाद एक 33 स्रेणी भरती है अध्यापक परिक्षा आयोजित की गई थी उसमें प्रस्ण आया था तो यहाँ पर पहला यह उप्सन सही हो जाएगा सत जोड आनंद सदानंद का अगला प्रस्ण देखे स्रावक शब्द का संदी विच्छेद करे तो स्रावक वैसे पहले आ आ आ रहा है वैसे पहले आ आने के कारण स्राव में बदल गया और सब्द क्या हो जाएगा स्रावक ठीक है अगला प्रस्ण देखे सत्चिद आनंद का संदी विच्छेद है तरत्यस रेणी अध्यापक 2013 में ही यह प्रस्ण आया सत जोड चित जोड आनंद यह रिट में 88 2011 में भी आया था और तरत्यस रेणी अध्यापक 2013 में भी आ गया सत जोड चित जोड आनंद इसका ओप्शन हो जाएगा बाकी गलत है पूर्ण रूप से क्योंकि नीचे वाला भी अपने को सुद्ध दिखाई दे रहा है चिदानंद लेकिन चिदानंद की भी संदी हो सकती है चित जोड आनंद तो तीन जगे से टुकडे करने होंगे इसके तो पूर्ण सुद्ध होगा इसलिए पूर्ण सुद्ध विकल्प ये माना जाएगा अगला प्रसंद देखें परिशकार सब्द का सही संदी विच्छेद है परिशकार परी ही जोड दानंद कि तब भी बताया था कि शुरूवात में ये प्रसन आपके समश्या नहीं करता ये प्रसन समश्या कब करता है जब आता है परिशकार सब्द का संदी विच्छेद है आप सुरू में देखोगे परी ही जोड कार दिमाग आ जाएगा बही ही जोड कार वाला नियम आपके दिमाग में आ जाएगा और आप इसी option को क्या कर दोगे सही कर दोगे जो गलत माना जाएगा क्योंकि मैंने विशेश नियम आपको सम उपसर्ग के बाद लिखाया था वेंजन संदी में कि परी उपसर्ग के बाद क्री क्री धातू से बने सब्द अगर आते हैं तो क्री धातू से बने सब्दों का विच्छेद करते हैं उपसर्ग और सब्द के बीच में मुर्धने से का आगमन हो जाता है तो उपसर्ग परी है बाद मेकार है मुर्धने से का आगमन हो गया सब्द बन गया परिश्कार और सेस बचे जिनके बारे में हम चर्चा करते हैं अगले क्लास में ये प्रसंद सारे के सारे पिछली प्रिक्षाओं में पूछे हुए हैं इस रूप में अगर आप प्रसंदों को तयार करोगे तो पूर्ण विश् चीज और ध्यान रखना मोशली में बोलता नहीं हूं फिर भी बोल दूँ अगर आपको कलास अच्छी लगती है ठीक है और स्रेश्टा आपको कलास में लगती है तो इसे जरूर सेर करें लाइक करें और कोई भी समस्या हो संदी से संबंदित कोई समस्या हो तो उसके लिए चीज शेर कमेंट जरूर करें किसा अब हमें यह सब्द नहीं आरा इस सब्द का हमें सही बताईए लेकिन जितने भी आपके वाटसऑ ग्रूप हैं एजुकेशन ग्रूप हैं उन पर ज्यादा से ज्यादा इन्हें सेर करें जिसे अधिक से अधिक लोग इसका लाब ले सके धन्यवाद